सत श्री अकाल, नमस्कार हमारे सभी भाइयों को। अगले आने वाले 24 घंटों में भारत के सभी हिस्सों में मौसम कैसा रहने वाला है, तो चलिए शुरू करते हैं। अगले आने वाले 24 घंटों में मौसम विभाग के आंकड़ों पर डालते हैं नज़र। उत्तर भारत के पश्चिमी हिस्से में आने वाले 24 घंटों में बारिश की कमी को देखा जा सकता है। वहीं उत्तर पूर्वी राज्यों में बादल छाए रहेंगे और इसके साथ बारिश भी होने की पूरी संभावना है। उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, राजधानी दिल्ली, बिहार, मध्य प्रदेश, तेलंगाना और पूर्व उत्तर भारत में आसाम, अरुणाचल प्रदेश में भी बादल छाए रहेंगे और अगले आने वाले 24 घंटों में उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश में कुछ स्थानों पर बारिश हो सकती है। वहीं उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली व चंडीगढ़ इन जगहों पर बारिश होने की भी संभावना है। राजस्थान के उत्तर पूर्वी स्थानों पर कहीं कहीं हल्की बारिश हो सकती है। वहीं अरुणाचल प्रदेश के जगहों पर भी बारिश हो सकती है। मध्य प्रदेश के पूर्वी हिस्सों में भी हल्की बारिश हो सकती है और वहीं झारखंड, बिहार में कई हिस्सों में भारी बारी बारिश भी देखी जा सकती है। और आने वाले 24 घंटों में उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश में ओलावृष्टि भी हो सकती है। वहीं उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, बिहार, छत्तीसगढ़, अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल, असम के काफ़ी जगहों पर ओलावृष्टि भी हो सकती है। उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, राजधानी दिल्ली सुबह के समय घना कोहरा छा सकता है। तो भाइयों, ये रहा आज मौसम का हाल। अगले जानकारी के साथ अगले वीडियो में बहुत जल्द मिलते हैं। तब तक आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और पास वाली घंटी को भी दबाएं। धन्यवाद।